Hello friends, Jyoti rupesh corner में आपका स्वागत है। तो आज हम करने जा रहे हैं SCARLETT के सुपर हैंड मिक्सर का REVIEW. ये 7 स्पीड होता है, इजी टू होल्ड होता है और इसमें हम क्या क्या कर सकते हैं ये देखिए, इसके बारे में डब्बे के ऊपर बाहर ही बताया गया है। तो चलिए इसे हम खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या है। तो सबसे ऊपर ही इसके ब्लेड्स दिए गए हैं। इसमें दो तरह के ब्लेड्स हैं। इससे आप क्रीम को व्हिप कर सकते हैं, आटा गूँथ सकते हैं, मलाई निकाल सकते हैं और भी बहुत सारे चीज़ कर सकते हैं। इन दो ब्लेडों से हम बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। और फिर ये देखते हैं, ये इसकी मशीन है और इसके अंदर ये बुक दी गई है कि इसे कैसे यूज करना है। अगर आपको नहीं आता तो अगर आप ये बुक को पढ़ेंगे तो आप इसके विषय में आपको पूरी नॉलेज हो जाएगी। तो चलिए अब इसे ओपन करते हैं। तो ये देखिए, हमने इसे खोल लिया है और ये इसका वायर दिया गया है। तो इसे भी हम खोल लेते हैं और देखते हैं कि इसकी लंबाई कितनी है। तो ये लगभग 1 मीटर के लगभग में है, जो ठीक ही है। आपको आपकी स्विच अगर नज़दीक है तो आप इसे काम कर सकते हैं। और ये जो ब्लेड्स दिए गए हैं, ये जो आपको दिख रहे हैं वाइट कलर का, इसी में आपको फिक्स करने हैं। इसे कुछ भी नहीं करना है, बस आपको इसमें डालकर हल्का सा दबा देना है और ये फिक्स हो जाते हैं। इससे आप बहुत ही अच्छी केक के ऊपर लगाने के लिए क्रीम निकाल सकते हैं। बहुत आसानी से निकल जाती है। और ये ऊपर का जो स्विच दिया है आपको उसे सिर्फ प्रेस करना है। ये 7 स्पीड कंट्रोल है। आप जैसे जैसे नीचे से ऊपर करेंगे ये स्पीड और लो होता जाएगा। तो आप अच्छे से इसके ब्लेड्स को देख लें। अब मैं इस ब्लेड्स को निकाल देती हूँ और दूसरे वाले ब्लेड्स को लगा के दिखाती हूँ। दूसरा भी ब्लेड्स इसी तरह लगेगा। आप इस तरह से लगाकर और उसे हल्का सा टैप कर दें तो ये अंदर की तरफ चला जाएगा और ये भी फिक्स हो गया है। आप इसे आटा बहुत अच्छी तरह से गूँथ सकते हैं। तो चलिए एक बार हम इससे देखते हैं कि कैसे हम इसे घी निकाल सकते हैं। तो ये मैंने फ्रिज से निकाला हुआ मलाई लिया है, तो ये काफ़ी जमा हुआ है। तो पहले आप चम्मच से मिला लें और अब मैं इसे जो दूसरा वाला ब्लेड है उसे लगा लेती हूँ और इसे आपको चलाना है। 6 से 7 मिनट में ही बटर मिल्क अलग हो जाएगा और हमारा जो मक्खन है अलग हो जाएगा। हाथों से आप इसे करेंगे तो 15 से 20 मिनट का समय लगेगा। तो इसे मैंने लगभग 7 से 8 मिनट चलाया है और आप देख सकते हैं मक्खन कितनी अच्छी तरह से निकल चुका है। अभी मैं आपको बटर मिल्क भी दिखाती हूँ कि कैसे अलग हो चुका है।
ये काफ़ी आसानी से निकल जाता है। तो ये देखिए आपको मक्खन दिख रहा होगा। अब मैं आपको बटर मिल्क दिखाती हूँ। आप इसे छान लें किनारे और मक्खन को अलग कर लें। तो आपने देखा सिर्फ 7 से 8 मिनट में ही हमारा इतना सारा मक्खन अलग हो गया और अब आप इससे घी निकाल सकते हैं। तो मक्खन को सबसे पहले निकालने के लिए आप इसका जो बटर मिल्क अंदर का है वो अच्छे से प्रेस करके निकाल लें। इस तरह से ये देखिए हमने दबा लिया है और कितना सारा मक्खन हमारे पास आ गया है और बहुत ही आसानी से सिर्फ 7 से 8 मिनट में ही हमने इतना मक्खन निकाल लिया है। तो ये देखिए जो काम आप 15 से 20 मिनट में हाथों से करते वो इस मिक्सर की सहायता से 7 से 8 मिनट में हो गया। अब हम इस ब्लेड्स को निकाल लेते हैं और अब दूसरी ब्लेड्स को लगा लेते हैं और इससे अब हम देखेंगे क्रीम निकालना कि क्या आसानी से इसे क्रीम निकाली जा सकती है। तो उसी तरह हमने प्रेस करके दूसरे वाले ब्लेड्स को लगा लिया है और घर की ही हमने मलाई ले ली है। ये क्रीम है, जो क्रीम का मुलायम वाला भाग होता है आप उसे ले लें। और ये इस देखिए हम इस तरह चला रहे हैं और इसे सिर्फ आप 4 से 5 मिनट चलाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छी क्रीम, एकदम सॉफ्ट क्रीम तैयार मिलेगी। तो ये देखिए पहले हमने धीरे धीरे इसे चला रहा है, चारों तरफ से इसे चलाना है आपको अच्छे से। और ये देखिए 5 से 6 मिनट में ही आपको कितनी अच्छी क्रीम मिल गई है। आप इसे अगर नीचे गिराएंगे भी तो ये गिरेगी नहीं। और अब आप इसे केक पे या किसी भी चीज़ पे डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो आपने देखा फ्रेंड्स हमने कैसे इससे मक्खन और केक के लिए क्रीम निकाल लिया है। ये बहुत ही यूज़फुल चीज़ है। तो फ्रेंड्स अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर ले, LIKE और शेयर का बटन भी दबा दें। और ये सुपर हैंड मिक्सर को अगर आप यूज़ करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं, ये काफ़ी यूज़फुल है। Thank you.